सो यहाँ जम्मू एंड कश्मीर में आपको कैसा लगा, यहाँ के लोग आपको कैसे लगे, दिल से बताओ। ऐसा लगा होगा नहीं हम बाहर की स्टेट में हैं तो यहाँ पर लोग हमें कुछ बोलेंगे, कभी ऐसा कुछ हुआ? पर हम Tawi ब्रिज के एकदम सेंटर में हैं। और दोस्तों रमज़ान आ रहा है और इसी रमज़ान में हमने बहुत कुछ सोच के रखा है, लेकिन आज जो है रोज़ा नहीं है, कल से जो है रमज़ान शुरू हो जाएगा, रमज़ान शुरू होने वाला है। तो हमने सोचा कहीं घूमने चले जाएं और आपको भी कुछ नया दिखाएं। सो दोस्तों अभी आप देख रहे होंगे जगह पे आए और आप यहाँ पर देख सकते हो मैं अभी सीढ़ियों पर बैठा हुआ यहाँ पर। सो आज भी हम आपको कुछ नया दिखाएंगे, कुछ मज़ेदार दिखाएंगे। हेलो दोस्तों, welcome back to the new video and yet another vlog. Hopefully आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मेरी तरफ से आपको एडवांस में रमज़ान मुबारक। मैं आया हूँ रिवर Tawi के पास में, आप देख सकते हो रिवर Tawi के पास में यहाँ पर मैं आया हूँ और आज मैं यहाँ पर ये सब कुछ एक्सप्लोर करने वाला हूँ। और अभी फ़िलहाल मैं सीढ़ियों पर ही था, अब मैं नीचे जाके आपको दिखाऊंगा यहाँ पर दरअसल क्या कुछ देखने को मिलता है हमें। मैं भी यहाँ पर फर्स्ट टाइम आया हूँ, मेरा भी यहाँ पर फर्स्ट टाइम है। अब देखते हैं कि यहाँ पर हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। सो ये जो आप आगे देख रहे हो ये है Tawi ब्रिज, जो कि यहाँ पर है, जो रास्ता जो सिटी को जाता है ये वही रास्ता है, ये वही Tawi ब्रिज है। और ये नीचे आप जो देख सकते हो, ये नीचे आप जो देख रहे हो ये है रिवर Tawi. आप इसकी शक्ल देख के इसको जज मत कीजिएगा, ये रिवर है। हाँ दिखने में लग नहीं रहा है रिवर है, बट ये रिवर है, रिवर Tawi है ये। और यहाँ पर आप देख सकते हो अभी यहाँ पर पानी उतना ख़ास नहीं है, ये थोड़ा थोड़ा सामने है, बट मुझे जाना है उस साइड बीच में। और यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल पानी ही पानी है पीछे तक। तो सबसे पहले मुझे रास्ता ढूंढना है, यहाँ पर मुझे रास्ता कहाँ पर मिलेगा, मुझे सबसे पहले वही ढूंढना है। ये पूरा पीछे तक मतलब पानी ही पानी है, बट मुझे जाना है सेंटर में, तो मैं वहाँ जाने की कोशिश करूँगा, लेकिन मुझे दूर दूर तक कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, क्योंकि यहाँ से तो मैं जा नहीं सकता, पानी गहरा है, उतना भी गहरा नहीं है बट बहुत गंदा पानी है। तो अभी मैं फ़िलहाल यहाँ से जाता हूँ उस साइड, और वहाँ से शायद मेरे को थोड़ा बहुत रास्ता दिख रहा है। अगर वहाँ से रास्ता मिला तो मैं पूरा आपको आज दिखाऊँगा कि यहाँ Tawi में क्या है। और सामने यहाँ पर देख सकते हो ये बकरियाँ वगैरह यहाँ पर है, यहाँ पर भी हम जाएंगे और सब कुछ दिखाएंगे आज आपको। बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस वीडियो में। सो वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा और देखिए आज क्या क्या मज़ा आने वाला है, कौन कौन सी नई चीज़ें आज आप देखने वाले हो। तो अब हमें मौका मिला यहाँ जाने का, सो अब हम जाएंगे और देखते हैं यहाँ पर क्या क्या हमें देखने को कुछ मिलता है। हम पानी से खेल पाएंगे यानी इस साइड वाला पानी तो बहुत गंदा है, लेकिन वहाँ पीछे जो पानी है हम वो भी देखेंगे वो कैसा पानी है। और वो पीछे जो आप ब्रिज देख रहे हो ये गुज्जर नगर का पुल है, ये पीछे जो पुल देख रहे हो ये गुज्जर नगर पुल है सारा, और ये इलाका गुज्जर नगर का है। बाकी इधर ये सारा सिटी का एरिया है, ये अलग अलग जगह का नाम है बट ये सारी सिटी है। ये Tawi ब्रिज के पार ही सिटी आती है और इस साइड कोई सिटी वगैरह कुछ भी नहीं, यहाँ पर गांधीनगर वगैरह है, बट सिटी मेन है आगे इस साइड। आज की वीडियो हो सकता है थोड़ी सी लंबी हो लेकिन मज़ेदार ज़रूर होगी, आप यकीन रखिएगा। और आज आप नई चीज़ें देखने वाले हो और बहुत कुछ नया जानने वाले हो। आप Tawi देख रहे होंगे और अभी मैं चल रहा हूँ धीरे धीरे करके आगे रास्ता ढूंढ रहा हूँ। और अभी आप देख सकते हो नीचे अभी भी पानी दिख रहा है मेरे को। रास्ता तो मिल चुका है बट थोड़ा सा गंदा है, चलिए कोई बात नहीं, हम बट निकल जाएंगे, धीरे धीरे करके जाना पड़ेगा इधर। सो फाइनली आ गया मैं नीचे। ये अब यहाँ से देख सकते हो क्या व्यू है यार, ऑसम व्यू। और नीचे पत्थर देख सकते हो, गोल गोल पत्थर, इन पे जो है पैर मुड़ने का ज़्यादा खतरा रहता है, इसीलिए इन पर ज़्यादा पैर रखने की ज़रूरत नहीं है।
सो ये आप व्यू तो देख ही रहे होंगे, कितना औसम व्यू है। इस फाइनली मैं रिवर Tawi के बीचों बीच आ गया हूँ यहाँ पर, और पीछे आप देख सकते हो मैं बिल्कुल सेंटर में आ चुका हूँ यहाँ पर। और अभी मैं जा रहा हूँ उस साइड पानी से थोड़ा बहुत खेलने, क्योंकि वहाँ पर कुछ बंदे खेल रहे हैं, तो शायद हम भी जाएंगे खेलने। साफ़ पानी है शायद वो वाला। और यहाँ पर अगर आप आओगे ना, यहाँ पर ऊपर आपको शॉप्स वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो पत्थर है ना, वो गोल पत्थर है बिल्कुल, जिन पर अगर पैर डाला, अगर स्लिप हो गया ना तो पैर मुड़ जाएगा, जिससे हमें नुकसान भी पहुँच सकता है। जैसे कि मैंने कहा ना कि ये रिवर Tawi को शक्ल से जज मत करना। यहाँ पर 2015 में कि 14 में, शायद 5-6 साल पहले यहाँ पर एक इतना बड़ा flood आया था। जो आप ये ब्रिज वगैरह देख रहे हो ना, ये भी टूट गए थे। इनमें से कोई ब्रिज टूट गया था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं कौन सा टूट गया था, बट इनमें से कोई ब्रिज टूट गया था और पानी का फ्लो बहुत ज़्यादा था, बहुत ज़बरदस्त flood आया था। जैसा कि आपने सुना होगा कभी, यहाँ पे Tawi का पानी काफ़ी चढ़ गया था। और अभी तो फिलहाल ये सूखा सूखा ही दिख रहा है, बट है ये रिवर। सो अब थोड़ा सा आगे जाएंगे और आगे आप देखिए कितना एंजॉय करेंगे हम। दोस्तों ये जो अभी आप ये जो दरिया देख रहे हो, ये जो रिवर Tawi आप देख रहे हो, इसका अगर ओरिजिन देखा जाए तो ये कैलाश कुंड ग्लेशियर से जो है ये पानी आता है, जो कि डोडा डिस्ट्रिक्ट में एक जगह पड़ती है भद्रवा, वहाँ पर एक ग्लेशियर आता है, काफ़ी हाइट पे आता है कैलाश कुंड ग्लेशियर, वहीं से ये पानी आता है, वहीं से इस रिवर का जो है ओरिजिन, वहीं से इस रिवर का ओरिजिन है। और इस रिवर की अगर बात की जाए तो 141 किलोमीटर ये लंबा है रिवर, मतलब बहुत लंबा है ये रिवर। और इसी के अलावा अगर बात की जाए, वो सामने आपको जो ब्रिज दिख रहा है ना, वो 90 मीटर जो है इसकी हाइट है, 90 मीटर की हाइट पे बनाया गया है। ये गुज्जर नगर ब्रिज है, 90 मीटर की हाइट पे बनाया गया है। और यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको कहा कि 5-6 साल पहले यहाँ पर बहुत बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त flood आया था। आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि 90 मीटर वाले जो ब्रिज थे वो टूट चुके थे। यहाँ पर 4 ब्रिज है, देखिए मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ। एक यहाँ पर आप सामने देख ही रहे हो, उसके अलावा आप उसके पीछे जो आप देख सकते हो उसके पीछे भी एक है और यहाँ पर भी एक है, ये 3 हो गए यहाँ पर, और चौथा ब्रिज ये रहा। इनमें से एक ब्रिज टूट गया था और ये तकरीबन 90 मीटर की हाइट पे बनाए गए हैं। लेकिन अब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये जो रिवर है जो अभी इतना भी अभी पूरा जो है यहाँ पर आधा तो यहाँ पर सूखा हुआ है, लेकिन ये जो रिवर आप देख सकते हो जितना सा बह रहा है, समझो कि उस वक्त कितना flood आया होगा कि जिसने 90 मीटर वाले ब्रिज को भी तोड़ दिया था। बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था उन दिनों यहाँ पे। और मैं अभी देखिए कहाँ पे चल रहा हूँ, थोड़ा सा पानी है यहाँ पे, बट मुझे यहाँ से थोड़ा सा सेफ़ चलना है। अब मैं थोड़ा सा पानी में जाता हूँ, अब थोड़ा सा एंजॉय करते हैं, क्योंकि काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई है। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा एंजॉय करते हैं। सो फाइनली मैंने अपना शूज़ वगैरह निकाल लिया है और अब जाते हैं हम पानी में। पानी ठंडा ठंडा है, बट उतना भी नहीं है, बट ठंडा है, नॉर्मल नॉर्मल ठंडा है। तो देखिए कितना कितना गहरा है, मतलब मेरा पैर भी पूरा नहीं अच्छे से डूब रहा है, बस इतना इतना ही गहरा है ये। आगे हो सकता है थोड़ा सा गहरा हो, बट ज़्यादा भी नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी टांगों तक गहरा होगा। सो ये आप देख सकते हो ये रिवर Tawi है और ये पानी साफ़ है यार, ये साफ़ है। यहाँ पर आप आ सकते हो, खेल सकते हो। कहीं बाहर से भी अगर आप आओगे तो बस स्टैंड यहाँ आगे पड़ेगा आपको, बट आओगे आप इसी ब्रिज से आपको आना पड़ेगा। अगर आप सिटी में आओगे तो इसी ब्रिज से आपको आना पड़ेगा। और ये देखिए रेलवे वहाँ पर है, रेलवे से हार्डली ये होगा 3 किलोमीटर दूर होगा रेलवे से। ये है रिवर Tawi, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा शांति में बहने वाला। अभी आप देख सकते हो मैं बिल्कुल रिवर Tawi के बीच में आ गया हूँ और एंजॉयमेंट यहाँ पर देखो, बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ पर, बहुत एंजॉय कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। और धूप भी काफ़ी तेज़ है ऊपर से, बट फिर भी मैंने सोचा कल से रमज़ान है और फिर भी मुझे व्लॉग्स बनाने हैं। वो मुझे पता है कि रोज़ा रख के कैसे व्लॉग बनाने, कितनी हालत ख़राब होने वाली है, तो ये तो मुझे ही पता है कि क्या होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर गर्मी भी इतनी ज़्यादा है। अगर मैं घर में होता तो वहाँ पर कोई मसला नहीं था, क्योंकि वहाँ पर अभी भी थोड़ी थोड़ी ठंड है, बट यहाँ पर जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है और यहाँ पर रोज़ा रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा और मेरे लिए व्लॉग बनाना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। बट फिर भी हम कोशिश करेंगे, हम ज़रूर बनाएंगे। यूट्यूब फैमिली जो हमारी, हम उनको कंटेंट ज़रूर देंगे और ज़रूर कोई नई नई जगह दिखाएंगे। लेकिन हो सकता है कि वीडियोस थोड़ी सी शॉर्ट आ जाएँ, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा चलूँगा तो मेरे को क्या हो जाएगा, अगर मैं ज़्यादा चलूँगा तो उससे हो सकता है कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा प्यास लगे और ऐसा भी हो सकता है कि मैं बेहोश पड़ जाऊँ, क्योंकि भूखे रहना है, इतना चलना है, प्यास लगेगी, हो भी सकता है कि मैं बेहोश पड़ जाऊँ, चक्कर आ जाए, गिर सकता हूँ। बट वो सब तो कल की बात है, वो कल देख लेंगे कल क्या सीन रहता है। कभी भी आओ ना तो यहाँ पर ज़रूर आना, अगर यहाँ नहीं आए ना तो समझो आपने पूरा जम्मू अभी देखा ही नहीं है। जितना मज़ा यहाँ पे है ना उतना यार मुझे कहीं नहीं आता यार, यहाँ पे मेरे को कुछ अलग ही मज़ा आ रहा है कसम से। तो अब फ़िलहाल हम जाते हैं आगे, जहाँ पे वो बकरियाँ वगैरह थी वहाँ पर भी जाएंगे अभी हम। सो अभी मैंने यहाँ पर बहुत ज़्यादा एंजॉय किया, यहाँ पर पानी के साथ चिल चिल माइंड से मैं आया था यहाँ पे, बहुत मज़ा किया यहाँ पे, बहुत एंजॉय किया यहाँ पे। सो अभी फ़िलहाल मैं जाता हूँ पीछे जहाँ पर मैंने कुछ बकरियाँ वगैरह देखी थी, तो वहाँ पर जाएंगे तो उनसे भी थोड़ा बहुत खेलेंगे। बट सबसे पहले मैं लगा देता हूँ अपना शूज़ लगा देता हूँ, उसके बाद हम निकलते हैं। सो फाइनली मैं यहाँ पर पहुँच चुका हूँ। यहाँ पर आप बकरियाँ वगैरह देख सकते हो। मेरे को ना बकरियाँ ना ये बहुत प्यारी लगती हैं और ख़ासकर बकरियों के छोटे छोटे बच्चे बहुत ज़्यादा क्यूट होते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से बड़े खूबसूरत अंदाज़ में यहाँ पर बैठे हुए हैं और ऊपर से Tawi ब्रिज का छाँव है यहाँ पर, तो इसके नीचे बैठे हुए हैं यहाँ पर मालिक वगैरह हैं यहाँ पर। ये यहाँ पर आराम से बैठे हैं, कुछ सोए हैं कुछ बैठे हैं, तो हमें नहीं लगा कि हम इनको डिस्टर्ब करें, अच्छा नहीं लगा। बट अभी हम देखिए Tawi ब्रिज के बिल्कुल नीचे हैं और ये आ गए हम सेंटर में। इस साइड एक ब्रिज है और इस साइड दूसरा ब्रिज है, यहाँ से जाते हैं और वहाँ से आते हैं। देखिए कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल व्यू है। और यहाँ पर कुछ काम वगैरह लगा है, मुझे नहीं पता किस चीज़ का काम लगा है, बट यहाँ पर काम वगैरह लगा है। और ये देखिए हम बिल्कुल सेंटर में आ गए हैं, Tawi ब्रिज के एकदम सेंटर में। सो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर हम Tawi ब्रिज के एकदम सेंटर में हैं और बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पर। बहुत ज़्यादा इंजॉय किया मैंने यहाँ पर, मतलब क्या ही बताऊँ, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। लेकिन अभी मैं जाऊँगा यहाँ पर ऊपर फ्लाईओवर से भी आपको मैं विक्रम चौक का व्यू वगैरह वो भी दिखा लूँगा आपको। सो अभी यहाँ पर हमें कुछ बाहर की स्टेट से मिले। आ जाओ भाई। भाई क्या नाम है आपका?
अमित कुमार।
और कैसे हो? ठीक हो?
ठीक है भाई।
आपका नाम क्या है भाई?
सज्जन कुमार।
हाँ लो यार, ठीक हो।
शुक्रिया।
अच्छा, आप कहाँ के रहने वाले हो?
बिहार से भाई।
अच्छा, बिहार से। तो यहाँ पर अभी क्या काम चल रहा है?
यहाँ पर भी कंपनी में काम चल रहा है।
बस ये
कंपनी यहाँ कुछ बना रहे हैं क्या नया?
यहाँ बना रहे हैं, ये पार्क बन रहा है और सिटी बन रहा है।
अच्छा, क्या बना रहे हैं? अच्छा, पार्क बन रहा है। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है ठीक है। सो यहाँ जम्मू एंड कश्मीर में आपको कैसा लगा?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बिल्कुल अच्छा मस्त लग रहा है, बहुत दिल से अच्छा लग रहा है।
अच्छा, मौसम कैसा लगा यहाँ का और यहाँ के लोग आपको कैसे लगे? दिल से बताना। अच्छा लगे यहाँ के लोग? मतलब किसी चीज़ को आपको कोई परेशानी हुई आज तक?
नहीं परेशानी तो
कोई भी परेशानी, किसी ने आज तक कुछ बोला आपको ऐसा लगा होगा नहीं हम बाहर की स्टेट में हैं तो यहाँ पर लोग हमें कुछ बोलेंगे, कभी ऐसा कुछ हुआ?
नहीं, जो बोला सही, अच्छा लगा हम लोग।
अच्छा लगा यहाँ पर, बिल्कुल ओके है ना यहाँ पर। और कब से यहाँ पर हो आप?
बस महीना एक
बस एक महीने हुआ अभी।
अच्छा, एक महीना हुआ अभी तक यहाँ पर। ओहो, आओ यार एंजॉय करो, स्वागत है आपका जम्मू एंड कश्मीर यार। यहाँ पर जाओ, अभी कश्मीर कब जाना है घूमने?
Thank you, thank you. अभी बस जाएंगे।
यहाँ पर गर्मी ज़्यादा लगी आपको कि वहाँ पर ज़्यादा है?
गर्मी तो अभी
यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा है थोड़ा।
यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा है। अच्छा अच्छा, यहाँ पर इनको गर्मी थोड़ी सी ज़्यादा लगी। चलो फिर रास्ता यहीं से है ना?
ठीक है। Thanks.
ठीक है, ओके ओके भाई, ठीक है।
हाँ thanks thanks.
यूट्यूब चैनल का नाम है Hill boy, मोबाइल है, हाँ देख लो, सब्सक्राइब कर लो।
ठीक है, हम मोबाइल है।
शाम को वीडियो आएगी 8 बजे। आपने यहाँ पर अभी देखा, आपने, मैंने इनसे पूछा बिहार से आए थे, उनको यहाँ पर बहुत अच्छा लगा, यहाँ का मौसम, यहाँ के लोग बहुत अच्छे लगे। तो आप बिल्कुल भी मत घबराइए, आप आइए आराम से एंजॉय कीजिए यहाँ पर, बहुत मज़ा इनको भी लगा। आप भी आइए, आप भी इंजॉय करिए। और इनसे भी मैंने रास्ता पूछा और यहाँ से कहीं रास्ता, और रास्ता आप देखना कैसा है, तो ये आप रास्ता देख सकते हो, ये सीधा ऊपर चढ़ना है यहाँ से, मतलब कोई सीढ़ी वगैरह नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है मुझे स्लिप लगने वाला, देखते क्या होता है। सो अभी हम यहाँ से ऊपर चढ़ते हैं। यार नहीं यार, स्लिप नहीं लग रहा है, बट चढ़ना यहीं से है, कुछ भी हो जाए। तो फाइनली आ गया मैं ऊपर। तो यहाँ पर सीढ़ी वगैरह यहाँ से ऊपर चढ़ जाएंगे अब। सो ये देख सकते हैं अभी मैं विक्रम चौक में पहुँच चुका हूँ। उस साइड चौक है और अभी मैं इस साइड आया हूँ। और ये फ्लाईओवर है यहाँ पर। कितना ज़्यादा औसम व्यू है यहाँ का, ये तो आप खुद ही देख कर बता सकते हो। सो अभी मैंने ट्रैफिक पुलिस से परमिशन ले ली यहाँ फ्लाईओवर पे आने की। अब आप यहाँ से व्यू देखिए विक्रम चौक का, कितना ब्यूटीफुल रहता है। सो अभी मैं फ्लाईओवर के ऊपर और बिल्कुल बीच में चल रहा हूँ और यहाँ पर चलने के लिए रास्ता भी है, आराम से जा सकते हैं। सो ये आप देख सकते हो नीचे ये विक्रम चौक है और ऊपर से कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। और ये जो रास्ता है ये सिटी से आता है और ये जो यहाँ के लिए जाता है गांधीनगर के लिए जाता है। यहाँ पर आप गाड़ियाँ वगैरह देख सकते हो रुकी हुई है, ये सारी गांधीनगर, बड़ी ब्राह्मणा वगैरह, जहाँ पर आगे जहाँ भी जो जगह आती है, बड़ी ब्राह्मणा, गंग्याल, जो भी आगे जगह आती है वो सारा यहीं से रास्ता जाता है और यहीं से बाहर बसेस वगैरह वहीं से आती है और यहीं से जाती भी है वापस। और ये जो रास्ता है ये बाईपास के लिए जाता है। जम्मू में दो एंट्री करनी, अगर आप बाहर से आओगे आपको दो जगह से एंट्री होगी, एक तो यहाँ से होगी और एक तो यहाँ से होगी, इस जगह से आएगी। और सिटी के लिए एक ही रास्ता मिलता है, यहीं पर वो रास्ता मिलता है जो आपको सिटी तक ले जाएगा। यहाँ पर देखिए ट्रैफिक रूल को बहुत अच्छे तरीके से फॉलो किया जा रहा है और यहाँ पर अभी रेड लाइट आई है तभी यहाँ पर ये रुके हैं। और ये अब सिग्नल खुल चुका है और यहाँ पर देखिए किस तरह से अब रूल को फॉलो किया जा रहा है और बहुत डिस्टेंस रखा है बीच में गाड़ी में। यहाँ से गाड़ियाँ जा रही है, डिस्टेंस देखिए कितना ज़्यादा है। इस हिसाब से आप समझ सकते हो रूल को यहाँ पर किस हिसाब से स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाता है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से। सो पीछे तो आपने विक्रम चौक का व्यू देख लिया कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल है। बट इस ब्रिज पे जब गाड़ियाँ चलती है हिलता है, ऐसा लगता है यहाँ पर ना भूचाल वगैरह आ रहा है, जैसे ना बार बार इधर देखो अभी भी हिल रहा है। सो अभी मैं ब्रिज पे आ गया हूँ और यहाँ पर देख सकते हो कितने खूबसूरत अंदाज से जो है एक सेपरेट रास्ता बनाया गया है और यहाँ पर शाम को लोग टहलते भी हैं और फूल वगैरह आप देख सकते हो, यहाँ पर फ्लावर्स वगैरह भी काफ़ी लगाए गए हैं और बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर ये व्यू है। और यहाँ पर आप नीचे Tawi देखिए, जहाँ पर मैं गया था तो उधर गया था मैं और वहाँ से मैंने सारा एक्सप्लोर किया और बहुत ज़्यादा मज़ा आया मुझे भी और I hope आपने भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्जॉय की होगी। सो अभी मैं यहाँ से चलते चलते सिटी में जाऊँगा आगे और उसके बाद कुछ काम वगैरह होगा तो वो भी कर लूँगा कंप्लीट, क्योंकि सो गाइस जस्ट अभी मैं घर पहुंचा और हालत आप देख सकते हो फेस की कितनी ज़्यादा बुरी हो गई है, पसीने से बहुत ज़्यादा पसीना आ गया है। और अभी जस्ट मैं घर पहुंचा, अभी खाना बनाना है उसके बाद खाना है। और I hope आज जो है ना आज बहुत ज़्यादा एंजॉय किया मैंने भी और I hope आपने भी बहुत ज़्यादा एंजॉय किया होगा। अगर आपने वीडियो एंजॉय की तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर अगर नए हो तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत मेहनत लगती है और कल से रमज़ान है तो आपको पता है, आप कल से भी व्लॉग करने में वो मुझे पता है कि कैसे करूँगा व्लॉग, कितनी ज़्यादा मेहनत लगती है, क्या हालत होती है व्लॉग बनाते बनाते। ऐसे तो अगर मैं जाता हूँ 3-4 कोल्ड ड्रिंक की बोतल पी जाता हूँ, अब कल सोच लो फिर क्या क्या हालत होने वाली है मेरी, बट कोई नहीं, देख लेते हैं। बट फिलहाल के लिए इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको ये व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा, वीडियो एंजॉय की होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जल्द मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में। Thank you so much for watching, bye.